Hello and welcome to our YouTube channel wewill. आज हम इस हफ्ते के Current Affairs पढ़ने वाले हैं और उनसे रिलेटेड जितने भी Important Facts जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में आ चुके हैं उनको भी पढ़ेंगे। सो ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा और अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Our first question is, which country is to host the 2020 Asian Boxing Championship? तो इसका आंसर है इंडिया। ये जो पिक्चर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये पिक्चर है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क की। और इस क्वेश्चन के आंसर से हम लोग यहाँ तक कैसे पहुँचे उसको एक चेन के थ्रू समझेंगे कि हम यहाँ तक कैसे पहुँचे। तो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो पहली हेल्ड हुई थी वो 1963 में हुई थी थाईलैंड में। और जो इंडिया में इंडिया में मेंस की जो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप वो सबसे पहले हुई थी वो हुई थी 1980 में। और वुमेंस की एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप सबसे पहले हुई थी 2003 में इंडिया में। और इंडिया अब इसे होस्ट करने वाला है। ये दोनों ही मेल और फीमेल दोनों के लिए इंडिया में ही होने वाली है 2020 में। और अगर बॉक्सिंग की बात आई है तो फिर मैरी कॉम को कैसे भूल सकते हैं। मैरी कॉम ने वर्ल्ड चैंपियनशिप में 6 गोल्ड जीते हैं, एशियन चैंपियनशिप में 5 गोल्ड जीते हैं और 2018 में कॉमनवेल्थ जो हुआ था गोल्ड कोस्ट में वहाँ पे भी उन्होंने एक गोल्ड जीता था। तो मैरी कॉम मणिपुर से बिलोंग करती हैं और मणिपुर में लोकटक लेक के ऊपर केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है। ये दुनिया का इकलौता नेशनल पार्क है जिसको फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी बोला जाता है। और मणिपुर के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। मणिपुर के सीएम है एन बीरेन सिंह, गवर्नर हैं नजमा हेपतुल्ला। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, the US is to sell Harpoon air launched anti ship missiles and Mark 54 light weight torpedoes worth to India. हाल ही में यूएस इंडिया को Harpoon launched air launched missiles बेचने वाला है और मार्क 54 लाइट वेट टोरपेडोज बेचने वाला है। ये टोरपेडोज क्या होते हैं? ये सबमरीन से दूसरी सबमरीन में या किसी शिप में अटैक करने के काम आते हैं। तो इसकी वर्थ क्या है? इसकी वर्थ है, ये कितने रुपए का है? ये है 155 मिलियन डॉलर्स का। तो अब जब यूएसए की बात हुई है तो यूएसए के बारे में जान लेते हैं। जो आपको मैप में दिख रहा है ये यूएसए है और यूएसए से इंडिया की जितनी भी मिलिट्री, नवल और एयर फोर्स, एयर एक्सरसाइज होती हैं उनको जान लेते हैं। तो मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम है युद्ध अभ्यास और वज्र प्रहार। नवल एक्सरसाइज है मालाबार मालाबार जो कि 1992 में बायलैटरल स्टार्ट हुई थी और 2015 में इसमें जापान भी ऐड हो गया, तो अब ये ट्राइलेटरल हो चुकी है। और एयरफोर्स एक्सरसाइज है कोप इंडिया और पिच ब्लैक। नॉर्थ अमेरिका में प्रेरी ग्रासलैंड और रॉकी माउंटेन दोनों फाउंड होते हैं।
तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु लॉन्च्ड देखो अपना देश webinar series during lockdown due to COVID nineteen. तो किस मिनिस्ट्री ने देखो अपना देश वेबिनार सीरीज एक लॉन्च की है कोविड नाइन्टीन की लॉकडाउन की वजह से? तो इसका आंसर है option D, ministry of tourism. तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के मिनिस्टर कौन है? तो वो है प्रहलाद सिंह पटेल। ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ये प्रहलाद सिंह पटेल। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which state become first state to start pool testing of corona virus in India? कौन सा स्टेट भारत का पहला स्टेट बना है जिसने पूल टेस्टिंग को अपनाया? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तो उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो आप ये पिक्चर देख रहे होंगे, ये पिक्चर है नरोरा एटॉमिक या न्यूक्लियर पावर प्लांट की। तो ये यहाँ पे कैसे आई, उसके लिए हम फिर एक चेन के थ्रू चलेंगे। तो पहले उत्तर प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है आन-, आनंदीबेन पटेल। वहाँ पर जो फेमस नेशनल पार्क है वो है दुधवा नेशनल पार्क। लोकसभा की सीटें हैं अस्सी, राज्यसभा की सीटें हैं इकतीस। और वहाँ पर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, उसका नाम है Narora nuclear power plant. So चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the first state in India which integrates Ayurveda and allopathy to boost immunity of COVID nineteen patient. तो भारत में वह पहला राज्य कौन सा है जिसने आयुर्वेदा और एलोपैथी को दोनों को मिलाया है कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए? तो ये राज्य बना है गोवा। अब गोवा की बात हुई तो गोवा के बारे में जान लेते हैं। ये जो आप मैप में देख रहे हैं अरेबियन सी से लगा हुआ जो वेस्ट कोस्ट है ये है गोवा। अब गोवा के बारे में कुछ जान लेते हैं। गोवा के सीएम है प्रमोद सावंत, गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। गोवा लिबरेशन डे मनाया जाता है उन्नीस दिसंबर को। ये मनाया क्यों जाता है? क्योंकि उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ में ही पुर्तगालियों से गोवा आज़ाद हुआ था। पुर्तगालियों ने गोवा को इन्वेड कब किया था? पुर्तगालियों ने गोवा को इन्वेड किया था पंद्रह सौ दस ईस्वी में। अ, इन्होंने बीजापुर सल्तनत को हराकर गोवा को अपन, अपने कब्जे में कर लिया था। और जैसा कि आप जानते हैं जितनी भी यूरो-, यूरोपियन कंट्री इंडिया में इन्वेड की है, सबसे पहला इन्वेजन पुर्तगालियों का ही हुआ था। और गोवा में लोकसभा की सीटें हैं दो, राज्यसभा की सीटें हैं एक। गोवा का जो फेमस पोर्ट है उसको कहते हैं मोर्मोगांव पोर्ट। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। UN has approved dollar two point five million to help Vanuatu affected by cyclone Harold. What is the capital and currency of Vanuatu? Vanuatu एक ओशियाना में एक कंट्री है जो कि हाल ही में साइक्लोन हेरोल्ड से अफेक्ट हुई थी। तो यूएन ने उन्हें ये ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट देने का की घोषणा की है। तो आप ये बताइए कि वनुआतु की कैपिटल और करेंसी क्या है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, पोर्ट विला उसकी कैपिटल है और करेंसी है वातु।
तो ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं ये यूएन, ये, ये यूनाइटेड नेशंस का लोगो है और यूनाइटेड नेशंस का जो एम है वो आपको दूसरी पिक्चर में दिख रहा होगा। पीस सिक्योरिटी को सस्टेन करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट और ह्यूमन राइट्स के लिए और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंट जैसा कि आपको इस केस में दिख रहा है वो यूनाइटेड नेशन करता है। यूनाइटेड नेशन के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो सेक्रेटरी जनरल हैं एंटोनियो गुटेरस, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, फाउंडेड इन 1945, मेंबर हैं एक सौ तिरानवे कंट्रीज इसकी मेंबर्स हैं। और ये जो आप मैप में देख रहे हैं ये ओशियाना कॉन्टिनेंट है जिसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड आता है, फिजी आता है और ये फिजी के पास आप देख रहे हैं ये है वेनुआतु। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following app is the first ever to have 50 million users in just 30 days? तो हाल ही में किस ऐप ने 13 दिन में ही अपने 50 मिलियन यूजर्स को क्रॉस कर दिया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए आरोग्य सेतु। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Name the organization along with Fit India has organizing the first ever live fitness session for school student during lockdown. किस ऑर्गेनाइजेशन ने फिट इंडिया के साथ स्कूल स्टूडेंट्स के लिए एक फिटनेस सेशन शुरू किया है? तो वो है option number D, Central Board of Secondary Education CBSE। CBSE के बारे में कुछ जान लेते हैं। चेयरपर्सन है इसकी अनीता करवाल, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। फिट इंडिया जो है वो आता है हमारी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के अंडर और स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं हमारे किरण रिजिजू और हेडक्वार्टर है शास्त्री भवन न्यू दिल्ली में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is Jim Corbett's National Park in India's first quarantine facilities for animals, where is this located? हाल ही में Jim Corbett's National Park India, India का पहला नेशनल पार्क बना है जहां पर एनिमल्स के लिए क्वारंटाइन लोकेशन दी गई है। तो ये कौन से राज्य में स्थित है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड। तो जब उत्तराखंड की बात हुई तो उत्तराखंड के बारे में जान लेते हैं। उत्तराखंड का फॉर्मेशन हुआ था 9 नवंबर 2000 में। जब नवंबर 2000 की बात आई है तो आपको ये याद रखना पड़ेगा कि नवंबर 2000 में तीन राज्यों का गठन हुआ था और वो तीन राज्य कौन से हैं, तो आप इसको ऐसे याद रखिए, छ उ झा, छ एक, उ नौ और झा है वो 15 है। तो 1 नवंबर को हुआ था छत्तीसगढ़, उ, उ से आता है उत्तराखंड, वो 9 नवंबर को हुआ था, और झा आता है 15 नवंबर 2000 को जो कि झारखंड है। इसकी विंटर कैपिटल है देहरादून और समर कैपिटल जो हाल ही में बनी है उसके, उसका नाम है गैरसैंण। और सीएम है इसके त्रिवेंद्र सिंह रावत, गवर्नर हैं बेबी रानी मौर्य, चीफ जस्टिस हैं रमेश रंगनाथन। लोकसभा सीटें हैं 5, राज्यसभा सीटें हैं 3। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The IPAF has been awarded to an Algerian writer for which of his following novels?
आईपीएफ ने हाल ही में एक अवार्ड अल्जीरियन राइटर को दिया है, वो उनको किस नोबल पर मिला है? तो वो नोबल का नाम है option number C the Spartan Court, और उस राइटर का नाम है अब्दुल वहाब असौसी। एक नॉर्थ अफ्रीकन कंट्री है जिसकी कैपिटल है अल्जीर्स और करेंसी है दिनार। वहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है अब्दुल मजीज। लैंग्वेज है अरेबिक, मोस्टली वहाँ पे अरेबिक लैंग्वेज बोली जाती है, ऑल्दो वो कंट्री है नॉर्थ अफ्रीका की। और आईपीएफ के बारे में जान लेते हैं, आईपीएफ है क्या? इंटर आईपीएफ का फुल फॉर्म है international prize for Arabic fiction. इस अवार्ड को स्पॉन्सर कौन करता है? तो इस अवार्ड को स्पॉन्सर करते हैं department department of culture and tourism Abu Dhabi का, और बुकर प्राइज फाउंडेशन लंदन में जो है वो इनको स्पॉन्सर करती है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Smile is an initiative of Rajasthan education department. What does M in smile stands for? तो स्माइल एक इनिशिएटिव चालू किया है राजस्थान गवर्नमेंट ने एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो स्माइल में जो एम है वो किसको रिलेट करता है या किसको दर्शाता है? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी मीडिया। और स्माइल स्टैंड्स फॉर पूरा उसका फुल फॉर्म है जो स्माइल का है वो है social media for learning engagement. Capital है राजस्थान की जयपुर, सीएम है अशोक गहलोत, गवर्नर है कलराज मिश्रा, और लोकसभा सीटें हैं 25, राज्यसभा सीटें हैं 10, एरिया वाइज सबसे बड़ा राज्य है। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो है Rawat Bhata nuclear power plant. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और हाँ, ये पिक्चर देख लीजिए, न्यूक्लियर पावर प्लांट रावत भट्टा की। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Care Ratings appointed Ajay Mahajan as its MD and chief executive. Where is the headquarter of Care Ratings? Care Ratings ने हाल ही में अजय महाजन को अपना MD and chief executive appoint किया है। तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो next question is Tour de France that has been postponed is a very famous competition. वो टूर डी फ्रांस जो फ्रांस का एक बहुत फेमस कंपटीशन है वो किस चीज़ का कंपटीशन है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी साइकिलिंग। ये जो आप जो आप ये लोकेशन देख रहे हैं ग्लोब पे, ये है फ्रांस, ये यूरोपियन कंट्रीज है अगल बगल, और जो डार्क ग्रीन कलर में दिख रहा है ये है फ्रांस। और ये टूर डी फ्रांस की एक फ़ोटो है जिसमें साइकिलिंग की एक कॉम्पिटिशन होता है। अब फ्रांस की बात हुई तो फ्रांस के बारे में जान लेते हैं। फ्रांस एक यूरोपियन कंट्री है, कैपिटल इसकी पेरिस। पेरिस से याद आना चाहिए आपको कि ये यूनेस्को का हेडक्वार्टर है हमेशा। और आईफिल टावर वगैरह तो भूल जाइए क्योंकि बच्चे बच्चे को पता होता है यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है, वो है पेरिस। और प्रेसिडेंट हैं इसके यहाँ पे एमेनुअल, और प्रेसिडेंट हैं Emmanuel Macron. Prime prime meridian जो यूके से पास होता है वो यहाँ से भी पास होकर निकलता है। और माउंट ब्लैंक यहाँ की हाईएस्ट पीक है। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। World art day celebrated on, world art day कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर है 15 April.
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is World Haemophilia Day observed on. World Haemophilia Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए 17 April को। इसका जो थीम है वो है get involve, get plus involve, पूरे प्रिसाइजली ये होना चाहिए। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is who has been named as a brand ambassador of W W F India. World Wide Fund के हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है option number D Viswanathan Anand. Viswanathan Anand, ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं वो है विश्वनाथन आनंद। ये 5 टाइम्स वर्ल्ड चैंपियन, और जो इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है वो एनवायरमेंटल एजुकेशन प्रोग्राम के लिए बनाया गया है। और world wide fund W W F के जो डायरेक्टर हैं वो है मैक्रो लैम्बर्टिनी। हेडक्वार्टर है इसका ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। स्विट्जरलैंड भी एक यूरोपियन कंट्री है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो है वो फाउंड हुआ था 1961 में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is the name of mascot released in 2022 Asian Para Games? Asian Para Games के लिए जो मस्कट रिलीज हुआ है उसका नाम बताइए। उसका नाम है ऑप्शन नंबर सी फेई फेई। अब फेई फेई की बात हुई है तो पहले पिक्चर में देख लीजिए, ये है फेई फेई जो कि मस्कट है। इसके बारे में जान लेते हैं। ये एक डिवाइन बर्ड से इंस्पायर्ड है जो कि लियांगजू कल्चर से बिलोंग करती है। ये जो फेई फेई है वो एशियन पैरा गेम्स के लिए चूज किया गया है, और जो एशियन गेम्स के लिए 2022 के लिए है वो 3 मस्कट चूज किए गए हैं, Chen Chen, Kong Kong and Lian Lian, जो कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The next question is Ranjit Chaudhary who passed away recently was a famous. Ranjit Chaudhary जो जिन हाल ही में निधन हो गया वो कौन थे? वो थे एक एक्टर। ये जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं ये रंजीत चौधरी, इन्होंने इन कई इंडियन मूवीज में भी काम किया है जिसका नाम जैसे खूबसूरत, खट्टा मीठा एटसेट्रा। और इन्होंने एक फेमस प्रिजन ब्रेक एक ड्रामा सीरीज थी अमेरिकन की, उन्होंने भी इन्होंने उसमें भी इन्होंने काम किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is who is the MD CEO of Paytm General Insurance, a subsidiary of Paytm Payments Bank. तो हाल ही में पेटीएम जनरल इंश्योरेंस के एमडी एंड सीईओ के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका ऑप्शन है, इसका आंसर है option number C Vineet Arora, और जो कि एगन लाइफ इंश्योरेंस के लिए पहले ही सर्व कर चुके हैं। पेटीएम की जो पेरेंट कंपनी है उसको कहते हैं 197 कम्युनिकेशन, और पेटीएम के जो सीईओ हैं वो हैं विजय शेखर शर्मा, और जो ऑप्शन में आदित्य पुरी हैं वो हैं एचडीएफसी बैंक के सीईओ, और जो पेटीएम का जो हेडक्वार्टर है वह वो है नोएडा यूपी में, और ये फाउंड हुई थी, ये 2010 में फाउंड हुई थी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The next question is The president of IWF Tamas Azan resigned recently, who has been appointed as acting president of federation. हाल ही में IWF के जो प्रेसिडेंट थे तमस अजान, उनको रिजाइन करना पड़ा। तो अभी इस समय जो उस फेडरेशन के एक्टिंग प्रेसिडेंट के तौर पर कौन काम कर रहा है, तो उसका आंसर है option number D, Ursula Papandrea. तो IWF के बारे में बात हुई है तो जरा देख लेते हैं IWF के बारे में। इंटरनेशनल वेट लिफ्टिंग फेडरेशन इसका फुल फॉर्म है और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बुदापेस्ट में, हंगरी में है और जो ये फाउंडेड हुई थी 1905 में फाउंड हुई थी। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is World Heritage Day 2020 observed globally on. World Heritage Day कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो, तो इसका आंसर है 18 April और इसकी थीम है, इसकी थीम है shared culture, shared heritage and shared responsibility. ये मनाता कौन है? तो ये मनाता है यूनेस्को। तो चलिए यूनेस्को के बारे में कुछ जान लेते हैं। वर्ल्ड हेरिटेज डे को जो अनाउंस किया था वो किया था आइकॉसमॉस ने इन 1982 में। इसको अप्रूवल जो मिला था एज अ डे वो यूनेस्को ने 1983 में दिया था। यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation of Educational, Scientific and Cultural Organisation. ये फाउंड हुई थी 4 नवंबर 1946 में। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में और इसके डायरेक्टर जनरल हैं एड्रो अजोले। अब आईकॉस्मोस की बात हुई है तो आईकॉस्मोस का जो फुल फॉर्म है वो है headquarters of International Council of Monuments and Sites. Headquarter है पेरिस फ्रांस में और प्रेसिडेंट हैं इसके तोशियुकी कोनो। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is which states hospital using cobot robotics to serve COVID nineteen patients. हाल ही में किस राज्य के हॉस्पिटलों ने कोबोट रोबोटिक्स को यूज किया है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए? तो ये है, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, झारखंड। अब झारखंड की बात हुई तो झारखंड के बारे में जान लेते हैं। झारखंड के सीएम है हेमंत सोरेन, गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। लोकसभा की सीटें हैं 14, राज्यसभा की सीटें हैं 6। फॉर्मेशन हुआ था जैसा मैंने आपको बता, बताया था छा उ झा में, तो झा 15 नवंबर 2000 को। और यहाँ पर जो फेमस नेशनल पार्क है वो है Belta national park, Palamau tiger reserve. और कोल टाइप यहाँ पे जो मिलता है वो है बिटुमिनस। बिट्यूमिनस नाम का यहाँ पे कोल मिलता है जो कि ब्लैक कलर का होता है, इसे कुकिंग कोल भी कहते हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is Union Finance Minister Nirmala Sitharaman attended the virtual session of second G twenty F M C B G recently. What does C represent in F M C B G? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सेंट्रल। और मैं इसका पूरा फुल फॉर्म आपको बता देता हूँ, finance minister and central bank governors, इसका पूरा फुल फॉर्म है। फाइनेंस मिनिस्टर की बात हुई तो उसके उनके बारे में जान लेते हैं। ये हमारी फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन।
और ये मीटिंग सऊदी अरेबिया की प्रेसिडेंसी में हेल्ड हुई थी। इसके जो चेयरमैन है वो हैं सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which motor company acquires sporting motorcycle brand Norton? तो हाल ही में किस मोटरसाइकिल कंपनी ने एक स्पोर्टिंग मोटरसाइकिल ब्रांड नॉर्टन को एक्वायर किया है? तो इसका आंसर है option number C, TVS. TVS की जो सब्सिडरी है सिंगापुर की, उसने नॉर्टन प्राइवेट लिमिटेड को, जो कि एक ब्रिटेन की कंपनी है, यूके की कंपनी है स्पोर्ट्स बाइक की, उसको एक्वायर किया है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which research institution developed the Pusa decontamination and sanitising tunnel? तो हाल ही में किस रिसर्च इंस्टीट्यूशन ने Pusa decontamination and sanitising tunnel का निर्माण किया है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, Indian Council of Agriculture and Research ICAR। इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। आईसीएआर इज एक गवर्नमेंट बॉडी है। इसका मोटो है agri research with human touch. President है नरेंद्र सिंह तोमर, जो कि यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं। ये स्टेब्लिश हुई थी उन्नीस सौ उनतीस में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which institute developed gene lamp and diagnostic test kit to make confirmatory test results of COVID-19 in 2 hours? तो किस इंस्टीट्यूट ने gene lamp and diagnostic test kit को बनाया है जो कि कोविड नाइन्टीन की के रिजल्ट को केवल दो घंटे में ही बता सकती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Sree Chitra Tirunal Institute for Medical Science and Technology Trivandrum. Trivandrum को हम तिरुवनंतपुरम के नाम से भी जानते हैं, जो कि केरला की राजधानी है। सीएम है केरला के पिनरई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। लोकसभा की सीटें हैं बीस, राज्यसभा की सीटें हैं नौ। और यहाँ पर ही है विलिंगटन आइलैंड केरला में, जिसमें इंडिया का सबसे सेकंड सबसे छोटा नेशनल हाईवे है। उसका नाम अभी बदल कर कर दिया गया है नौ सौ छियासठ बी। इसके पहले उसका नाम था forty seven A, national highway forty seven A. और इंडिया का सबसे छोटा नेशनल हाईवे है वो है नेशनल हाईवे फाइव फोर्टी एट, जो कि महाराष्ट्र में है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the first crewed launch for Elon Musk space company SpaceX? हाल ही में स्पेस एक्स एक क्रूड लॉन्च करने वाली है जिसमें दो क्रू मेंबर्स होंगे या एस्ट्रोनॉट्स होंगे नासा के। उसका नाम क्या है? उसका नाम है डेमो टू, ऑप्शन नंबर बी। थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये नासा का सिंबल है और नासा के बारे में देख लेते हैं। नासा जो थी वो फाउंड हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। उन्नीस सौ अट्ठावन में ही हमारी एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन इंडिया की फाउंड हुई थी, उसका नाम था डीआरडीओ। और जो डीआरडीओ के चेयरमैन हैं वो हैं जी सतीश रेड्डी। अब आ जाते हैं नासा के ऊपर वापस से। नासा का मोटो है फॉर बेनिफिट ऑफ ऑल। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। अब स्पेस एक्स की बात हुई तो स्पेस एक्स के बारे में जान लेते हैं। फाउंड हुई थी दो हज़ार दो में। सीईओ हैं एल एन मस्क और हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया में यूएसए में।
चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is, which firm becomes the first life insurance company to give additional benefits related to COVID-19? हाल ही में किस इंश्योरेंस कंपनी ने एडिशनल बेनिफिट दिया कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स को? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Tata A I A. CEO है इसके ऋषि श्रीवास्तव, हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसकी पेरेंट कंपनी है वो है टाटा सन्स। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Newly discovered Earth like planet Kepler 1649 c is how many times larger than Earth? हाल ही में एक अर्थ लाइक प्लेनेट केपलर सोलह सौ उनचास सी डिस्कवर हुआ है, उसका वह उसका जो उसका साइज अर्थ से कितना बड़ा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1.06 टाइम्स वो अर्थ से बड़ा है। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is, what is the name given for new species of green pit viper discovered in Arunachal Pradesh? हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में एक new species green pit viper की डिस्कवर हुई है, उसका नाम क्या दिया गया है? तो उसका नाम है ऑप्शन नंबर ए ट्राईमेरेस्यूरस सालाजार, और इसका नाम रखा गया है हैरी पॉटर मूवी के एक कैरेक्टर के ऊपर, सालाजार। तो ये आप जो पिक्चर में देख रहे हैं ये ही है ग्रीन पिट वाइपर, ये बहुत जहरीला सांप होता है। पर अरुणाचल प्रदेश की बात हुई तो उसके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो ये जो ग्रीन पिट वाइपर की जो स्पीसीज है वो फाउंड की गई है पक्के टाइगर रिजर्व में। अरुणाचल प्रदेश के सीएम है पेमा खांडू और यहाँ के गवर्नर बी डी मिश्रा और कैपिटल है ईटानगर। यहाँ की जो लैंग्वेज है वो है इंग्लिश। लोकसभा की सीटें हैं दो, राज्यसभा की सीटें हैं एक। और जो eastern most point of India है, जो पूर्वी छोर है इंडिया का, वो उसका नाम है किबिथू। और यहाँ पर जो फेमस नेशनल पार्क है उसका नाम है नमदफा नेशनल पार्क। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। World liver day observed globally on, world liver day कब मनाया गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी 19 April को। अब लीवर की बात हुई है यहाँ पर, तो लीवर, वर्ल्ड लीवर डे तो मनाया जाता है 19 April को। तो वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड किडनी डे मनाया जाता है मार्च के सेकेंड थर्सडे को। मार्च महीने में सेकेंड थर्सडे जो पड़ता है उस, उस दिन मनाया जाता है वर्ल्ड किडनी डे। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। A book titled shuttling to the top the story of PV Sindhu written by. हाल ही में एक बुक लिखी गई shuttling to the top the story of PV Sindhu, ये किसने लिखी है? तो इसके राइटर का नाम है, इसके ऑथर हैं option number C V Krishna Swamy. Forbes की top 10 highest paid female athletes में भी इनका नाम शामिल हुआ था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Fitch Solution cuts India's financial year 21 GDP growth rate forecast to. Fitch in Solution ने अभी हाल ही में इंडिया की ग्रोथ रेट को कट किया है 4.6 से कितने पर? तो ये है इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी 1.8 पे। फिच सॉल्यूशन की जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो है फिच रेटिंग। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Facebook launches third party fact check system in.
फेसबुक ने हाल ही में एक third party fact check system launch किया है, वो किस देश में लॉन्च किया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बांग्लादेश। और जो third party fact checking company है वो है बूम, जो कि एक इंडिया की कंपनी है। और ये जो आप मैप में देख रहे हैं ये बांग्लादेश। और जो कंपनी यूज़ हुई है थर्ड पार्टी फैक्ट चेकिंग के लिए वो है बूम, इंडिया की एक कंपनी है ये। और ये क्या करेगी कि ये किसी भी जो पोस्ट हो रही है फेसबुक पे उसको, उसकी रियलिटी को, उसके फैक्ट को चेक करेगी और उसको रेटिंग देगी। तो फेसबुक क्या करेगा, उस रेटिंग के अकॉर्डिंग इसको किसी के भी न्यूज़ फीड में दिखाएगा। अगर उसकी रेटिंग कम दी है इस फैक्ट चेक सिस्टम ने तो उसको वो नीचे दिखाएगा कि कम से कम लोग उसको देख पाएँ। सो जब बांग्लादेश की बात हुई है तो बांग्लादेश के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका और ढाका में ही बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है। तो ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं बिम्स्टेक, और बिम्स्टेक का फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. Bangladesh के बारे में कुछ और बातें जान लेते हैं। तो यहाँ की पीएम है वो है शेख हसीना, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद, करेंसी यूज होती है टका। और एक और इम्पॉर्टेंट बात है, जो यहाँ का नेशनल एंथम यूज होता है अमार सोनार, वो किसने लिखा था? वो लिखा था रविन्द्रनाथ टैगोर ने। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Our next question is, Oscar winning animator and filmmaker Gene Deitch passes away. What is the name of that Oscar movie? हाल ही में Oscar winning animator and film maker Gene Deitch का निधन हो गया। उनकी वो ऑस्कर विनिंग मूवी का नाम क्या है? तो उसका नाम है option number A, Munro. So इस मूवी ने जो ऑस्कर जीता था वो 1960 में जीता था। और जो ये डायरेक्टर हैं इन्होंने Tom and Jerry and Popeye the Sailor के कुछ एपिसोड्स को भी डायरेक्ट किया था। अब ऑस्कर की बात हुई तो ऑस्कर के बारे में जान लेते हैं। ऑस्कर सबसे पहले जो दिया गया था वो उन्नीस सौ उनतीस में दिया गया था, और जो अभी हाल ही में जो 1920 में फरवरी के मंथ में जो हुआ था वो नाइन्टी सेकेंड ऑस्कर अवार्ड था। और उसमें जो बेस्ट मूवी का अवार्ड या बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जो मिला था वो था पैरासाइट को। और जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला था वो मिला था जैक जैक्यून फिनिक्स को, जो जोकर मूवी में काम किया था जिन्होंने। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला था रीनी जलवेगर को। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which one of the following IIT develops WardBot for COVID nineteen patients? किस आईआईटी ने वार्डबॉट बनाया है कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स के लिए? वार्डबॉट क्या है? वार्डबॉट एक रोबोट है जो कि जितनी भी मेडिसिन्स वगैरह हैं वो सब पेशेंट्स को प्रोवाइड करेगा और खुद को सैनिटाइज करेगा, और जिस पाथ से वो लेके जा रहा है वो सामान, वो उस पूरे पाथ को, उसकी वॉल्स को सैनिटाइज करेगा। तो यह काम किया है किसने? तो इसका आंसर है option number C, IIT Ropar, जो कि पंजाब में स्थित है। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। India celebrate civil services day on, India civil services day कब सेलिब्रेट करती है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इक्कीस April को। और इसी दिन World creativity and innovation day भी ऑब्जर्व किया जाता है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And the next question is Bombay, Meghalaya, Odisha high courts to get new chief justices respectively in which order. Bombay, Meghalaya और उड़ीसा में हाई कोर्ट के न्यू चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं, तो उनका सही ऑर्डर क्या है? तो इसका सही ऑर्डर है बॉम्बे में हुए हैं दीपांकर दत्ता, मेघालय में हुए हैं विश्वनाथ सोमदार और उड़ीसा में जो हुए हैं वो है मोहम्मद रफीक। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 213। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं वो हैं हमारे forty seventh chief justice of India, जिन्हों जिनकी रिकमेंडेशन से ये अपॉइंटमेंट हुई है और इनका नाम है शरद अरविंद बोबड़े। और ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। हाँ, सुप्रीम कोर्ट का इस्टेब्लिशमेंट जो हुआ था वो 28 जनवरी 1950 में हुआ था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है who becomes new secretary to president of India. हाल ही में प्रेसिडेंट के न्यू सेक्रेटरी के अपॉइंटमेंट हुआ है, उनका नाम क्या है? उनका नाम है option number C Kapil Dev Tripathi, जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं ये है कपिल देव त्रिपाठी। और चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The next question is Charles Leclerc won e sports Chinese virtual grand prix, he belongs to which F one racing team. तो हाल ही में चार्ल्स लेक्लर्क ने e sports Chinese virtual grand prix जीती है, वो किस कंपनी से बिलोंग करते हैं? वो करते हैं फरारी से बिलोंग। जो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं यही हैं चार्ल्स लेक्लर्क। और वर्चुअल ग्रैंड प्रिक्स का मतलब क्या है? अभी तक तो हम लोग केवल ग्रैंड प्रिक्स सुनते थे, तो e sports Chinese virtual grand prix का मतलब है कि अभी जो कोविड नाइन्टीन की वजह से जो इवेंट्स नहीं हो पा रहे हैं, जो चाइनीज ग्रैंड प्रिक्स होने वाली थी उसकी जगह पे इन्होंने वर्चुअल ग्रैंड प्रिक्स कराई है, जो कि एक गेम के थ्रू खेली जाती है और इस, और इसमें जीते हैं चार्ल्स लेक्लर्क। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। And our last question is which state government rolls out e Sanjeevani OPD. तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने अभी ई संजीवनी ओपीडी को लॉन्च किया है? तो इसका आंसर है option number C Himachal Pradesh. E Sanjeevani OPD का मतलब क्या है? ई संजीवनी ओपीडी का मतलब है जैसे कोई व्यक्ति अगर बीमार है तो वो घर पे बैठे ही किसी भी डॉक्टर से कंसल्ट कर सकता है। अब हिमाचल प्रदेश की बात हुई है तो हिमाचल प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। तो ये आपको जो मैप में दिख रहा है ये हिमाचल प्रदेश, और हिमाचल प्रदेश के कैपिटल है शिमला, सीएम है इसके जयराम ठाकुर, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय, और लोकसभा के जो सीटें हैं वो चार हैं, राज्यसभा में तीन है। चीफ जस्टिस हैं यहाँ के Lingappa N Swamy, Lingappa Narayan Swamy. Famous national park है यहाँ पे great Himalaya national park, Simbalbara national park, Kheerganga national park, Pin valley national park. अब वैली से याद आया कि साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ है? तो वो है केरला में। पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ है? वो हिमाचल प्रदेश में। और वैली ऑफ फ्लावर कहाँ है, नेशनल पार्क कहाँ है? वो है उत्तराखंड में। तो ये सारी बातें इसमें इंपॉर्टेंट होती हैं।
सो इस वीक का क्वेश्चन है, name the winners of Man Booker Prize and Man Booker International Prize in 2019। Man Booker Prize और मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज 2019 में किसने जीता था, उनका नाम आप कमेंट बॉक्स में, आई होप इस वीडियो से आपको सीखने को बहुत कुछ मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.